हलो साथियों नमस्कार मैं आशीज कुमार आपके अपने प्यारे से यूट्यूब चैनल सन्राइजरेल अपडेट में आप सभी लोग का हर्दी स्वात करता हूँ साथियों आज आप लोग के बीच में एक और अपडेट भरी वीडियो लेके आया हूँ इस वीडियो में मैं आपसे चर्चा करूँगा कि जो पहले आप छुटियां लेते थे तो अपने छुटियां लेने के लिए या तो आप अपलिकेशन लिखते थे या फोन कॉल करके इन चार्ज को बताते थे उसके बाद आपको छुटियां मिल जाता था लेकिन अब रेलवे इसमें बहुत बड़ा बदलाब करने वाला है जो कि परतेक रेलवे करमचारी को जानना बहुत जरूरी है अगर नहीं जानेंगे तो बाद में बहुत पच्ताना पढ़ सकता है तो साथियों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं कियें तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें आज बगल में प्रेस बेल आइकन है उसे दवाने ना बुले ताकि वीडियो का जितना भी नोटिफिकरशन हो सबसे पहले आपको मिले तो साथियों जो आज का अपडेट है उसको उपर में बात करता हूं कि जब हम अप्लिकेशन नहीं दे सकते हैं फोन कॉल नहीं कर सकते हैं तो आखिर हमें छुटी मिलेगा तो कैसे मिलेगा तो जी हाँ दोस्तों यह हर रेल्वे करमचारियों के मन में चल रहा है सवाल कि आखिर छुटी मिलेगा तो कैसे मिलेगा तो साथियों आपसे पहले जो भी होता था अगर हमको कोई साभी छुटी चाहिए CL, PL या EL जो भी छुटी चाहिए था तो उसमें क्या होता था कि कुछ दिन पहले हम एक अप्लिकेशन लि लेते थे यह पहले चल रहा था लेकिन साथियों अब का जो नया अपडेट है जो सुत्रो कमशार से पता चल रहा है उसमें बताया गया है कि अब आपको छुटी लेने के लिए फोन कॉल या लिखित आवेदन देने से छुटी नहीं मिलेगा अब साथियों इसके लिए रेल्वे बोर्ड का आदेश है कि जो HRMS है उसके जरिये छुटी को अपडेट करके छुटी लिया जाएगा जैसा कि साथियों जानते हैं कि जब से HRMS आया है उसमें बरावर कुछ न कुछ चेंजिंग करते हैं तो कुछ न कुछ नए अपडेट करते रहता है जिसके बज़ा से बारतिय जो रेल्वे है वो पेपर लेस करने की होड में लगा हुआ है डीटली करने में लगा हुआ है जैसा कि पहले आपका जो पास पीटियो बनता था वो भी आपका मेन्वल नहीं बनके आप ऑनलाइन HRMS के द्वारा बनने लगा उसके बाद जब फिर देखें कि mutual transfer, on request transfer जितने सारी transfer का case था वो सारे के सारे online HRMS portal पे कर दिया गया है तो उसी के ध्यान में रखते हुए अब रेल्वे ने जो छुटियां है उसको भी HRMS के जरिये ही अपडेट करने के लिए कहा गया है इसके लिए रेल्वे बोर्ड ने सभी जो नस्तर पे जितनी सारी छुटियां था उसे HRMS पे अपडेट करने का आदेश दिया गया है उमीद ढताया जा रहा है कि जो अगस्त के दूसरे सब्ता में सारे छुटियां को HRMS online अपडेट कर दिया जाएगा उसके बाद से manual छुटि बिल्कुल बंद हो जाएगा किसी परकार का छुटि नहीं मिलेगा manual जैसा कि साथ यों जानते हैं कि रेलवे करमचारियों को लगबग 11 तरह की छुटियां है जो मिलता है जिसे CL हो गया LAP हो गया PL हो गया SIC हो गया Defense हो गया या Scout हो गया यह तमाम तरह की 11 परकार की छुटियां मिलती है जिसको सभी छुटियां को HRMS Portal पे अपडेट कर दिया जाएगा जोन वाई जोन आपना डिवीजन वाई डिवीजन हर विभाग का अलग अलग हर करमचारी का अलग अलग छुटि system में अपडेट कर दिया जाएगा जैसे past video अपडेट रहते हैं उसी तरह से अब आपका जो छुटि है जिसको छुटि लेना होगा उसके लिए आपको online अवेदन के रूप में या जो भी परकिरिया बाद में आएगी system के जरिए HRMS में वो आपको बाद में बता दिया जाए जैसा ही अपडेट आएगा लेकिन अब यह उमीद है और पूर्णता आसा है कि जो हम लोग छुटियां लिखते थे वो अब बिल्कुल बंद हो जाएगा तो कहीं ने कहीं साथियों यह railway का जो एक पहल है बहुत ही अच्छा पहल है इसमें समय की बचत पेपर की बचत जब आप बना लेते थे उसी तरह से इसमें भी जो अपडेट किया गया है वो कहीं ने कहीं railway करमचारियों के लिए बहुत ही अच्छा पडेट होगा और मानने अपडेट होगा जो आगे के दिन जो अगस्त के लाश्ट में तक में जो इसका नया अपडेट HRMS पे आएगा उसको भी मैं आपके सामने लाने का कोर्सिस करूंगा उसकी परकिरिया को देखेंगे कि कैसे परकार्शे आप छुटी अपना लगा सकते हैं और कैसे कितना दिन पहले लगा सकते हैं तो साथियों तमाम सारे जनकारी जो नेक्ष वीडियो जो अपडेट वाएगा HRMS का अप लाओंगा तो साथियों वीडियो में बने रहिएगा और जितना भी वीडियो में डालता हूं से बाच करते रहें हो सकता है जब अपडेट आया मैं आपके लिए वीडियो सेपरेड वीडियो लेके आऊं इसलिए साथियों जो भी अभी तक हमारे चैनल को सबस्क्राइब किये हैं प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और जादे जादे हो सके दोस्तों में सेयर करें ताकि उनको भी इस वीडियो का लाब मिल सके तो साथियों मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक धन्यवाद